दोस्तों जैसे आप सभी को पता है कि इस चैनल पे हम लास्ट दो साल से आपको जोब के अपडेट दे रहे हूं और मेरे पास 6 साल का experience है और इस experience के अंदर काफी सारी चीजे timely change होती रही उसका सबसे बड़ा reason था कि COVID का impact जो पड़ा पहले जब हम job apply करते थे और जो हमें job मिलती थी उसका पूरा procedure था उसका एक simple step हुआ करते थे पर after COVID चीज़ है dynamically तरीके से change हो गई है अगर आपको मैं ये चीज़ बताऊं कि जो unemployment rate है वो पहले और अब में difference तो है पर बहुत ज़्यादा difference नहीं है जो कि काफी सारे लोग ये सोचते हैं कि after COVID जोब खतम हो चुकी है ऐसा बिलकुल नहीं है after COVID आपकी जो job मिलने का procedure है वो काफी हग तक change हो गया है आप लोग अभी भी उसी पुराने procedure से चीज़े को apply कर रहे है पर COVID के बाद जो apply करने का procedure था उसमें dynamically change आया है सारी चीज़े online हो चुकी है सारी चीज़े आपकी यहाँ पर base हो चुकी है skilled पर पहले क्या होता था आप अपने resume बनाते थे company में रेते थे basic interview होता था joining हो जाती थी अभी भी procedure के main menu step के अंडर वो चीज़े अभी भी है पर बहुत सारी चीज़े add-on हो गई है और जो लोग इस add-on चीज़ों को समझ पाए है उनको आज भी job मिल रही है तो वो क्या चीज़े add-on हुई है कैसे impact बड़ा है और एक बहुत बड़ा नाम जो आज कर आप job industry में जरूर सन रहे होंगे re-level exactly re-level है क्या और यह re-level platform आपके कैसे help कर सकता है क्या कोई promotion का part है re-level का क्या reality में re-level की कुछ ऐसे points है जो आपके career को change कर सकते especially आपको वो job opportunity दे सकते हैं की आप demand कर रहे है तो आप सारी information आपको इसी video में मिलने वाली है जितनी भी mind के अंदर आपके doubts है वो सारे resolve और क्या-क्या changes हुए है उन सब changes को detail में discussion किया जाएगा मैं आपको clearly पताता हूँ video थोड़ी से लंबी होने वाली है बट अगर आप यहां पर अपने 10-15 minutes देंगे तो I am damn sure जो इतनी सारी problems आपको आ रही है आपकी एक job मिलने से related वो सारी problem का solution आपको इसी video में मिल जाएगा तो चलिए start कर Welcome back to job vacancy result मैं से चीन चोहान आपके लिए लेके आच उका हूँ जो की COVID के बाद impact पढ़ा है job industry पे जैसे मैं आपको एक line के अंदर simply बताया था कि पहले जो unemployment rate था और जो अब unemployment rate था उसमें ज्यादा major difference नहीं आया मार्केट में, reality में job available है आप deserve करते तो आपको जरूर मिलेगी अब क्या-क्या चीजे changes आया है उनके उपर थोड़ा सा discussion कर लेते है पहले का procedure आप सभी लोगों को पता ही होगा नहीं पता वो भी आपको मैं बता देता हूँ आप अपने resume बनाते थे company में resume बेशते थे आपका interview होता था और आपकी joke मिल जाती थी simple मतलब 3-4 step के अंदर आपको joke मिल जाती थी अगर मैं अभी भी आपको यह 4 step करने पर इन 4 step को करने का जो procedure है वो different है क्या है वो चीज मैं आपको explain करूँगा जिसके अंदर मैं आपको कुछ points अभी से बता देता हूँ जैसे पहले क्या होता था कि आप office चाते थे HR से मिलते थे interview देते थे अब वहाँ पर क्या हो चुका है work from home हो चुका है most of the company के अंदर अब आप HR से connect नहीं कर सकते तो अब क्या हो चुका है start video resume आपका yes video resume के अंदर क्या होता है कि आपके face expression आपकी vocabulary आपकी communication skills सभी parameter पर आपको judge किया जाता है और से video resume से आपको job नहीं मिलती अब यहाँ पर आपके skill को test करने के लिए आपके test वगरा भी होते है पहले जो test का procedure होगा करता था वो aptitude test को जादा focus किया जाता था तर अब वो चीज़े change हो चुकिए अब आपको every single parameter पर judge किया जाता है मतलब process तो mainly 4 ही है पर उन 4 procedure का duration of time increase हो चुका है पहले आपको एक या दो दिन के अंदर job मिल जाती थी अब आपको at least 15 days यहाँ पर देने पड़ेंगे पर अगर मैं आपसे कहूँ अगर आप 15 days यहाँ पर अपने देते हैं जो covid के बादा है इन सभी changes को समझ के अपने platform को develop कर चुका है देखो आपको जो तब मिलेगी जब एक HR हैपी होगा एक company हैपी होगी आपको hire करने के लिए आप एक company हैपी कब होगी जब उसे skilled candidate मिलेगा वो candidate मिलेगा जिसकी real में उसको need है और वो candidate मिलेगा जिसको वो उतना ही pay कर सकती है जितना उनका budget है और आपको खुशी कब मिलेगी जब आपको job मिलेगी और आप जो market में amount deserve करते हैं जो आप salary deserve करते हैं वो आपको मिलेगी और जल्दी से जल्दी आपको job मिलेगी गैरंटी job मिलेगी और एक awesome company के अंदर job मिलेगी चुकि career build करना भी बहुत सारे लोगों की priority होती है मतलब एक top companies के अंदर और मैं कहाँ यह दोनों ही चीजों को re-level अपने platform पे match कर रहा है that's why re-level एक ऐसा platform है जिसके बारे में हम आपको explain करूँगा जिससे re-level का क्या सच है आपको clear हो जाएगा and why we choose re-level re-level ही मैं यहाँ पे choose क्यूं कर रहा हूँ देखो यहाँ पे यह re-level को choose करने का सबसे बड़ा reason इसलिए है चुकि मेरे पहले कुछ video बनाए थी और आपके इतने awesome feedback आई you can't imagine मिलब re-level पे video को देखके almost almost 200 से जादा लोगों की job लग गई within 15 days के अंदर और यहाँ पे यह सारी चीजों के मेरे पास proof भी है proof के लिए आपको हमारे instagram पे जाना होगा instagram का link में नीचे आपको available करवा दूँगा back to the content आते हैं कि why re-level तो यहाँ पे मैं आपको सबसे पहली चीज बताता हूँ just 15 days के अंदर आपको job मिल जाएगी duration of time fixed हो गया ऐसा लिए है दो मेने तीन मेने आपको wait करना पड़ेगा second part क्या है कि यहाँ पे maximum company on board हो चुकिए अगर मैं आपसे बोलूँ कि 200 से जादा company आपे on board है तो जितनी जादा companies होगी उतनी जादा opportunities होगी और उतने जादा आपकी possibility होगी यहाँ पे hire होने की तो आप समझ सकते हैं 200 से जादा company 2000 से जादा jobs यहाँ पे available हैं तो numbers जादा हैं तो इसलिए आपके chances increase हो जाते हैं तीसरा point जो salary का आता है salary रहेगी up to 40 lakhs yes काफे सारे लोग आज भी वो 15-20 अजार की job कर रहे हैं और तब वो बाहर निकलते हैं चीजे देखते हैं तो उनको ऐसा लगता है यार 20 अजार में यह चीजे में नहीं afford कर सकता तो उनके मन में भी आता है यार वो salary package कैसे मिलता है भाई मेरे 22 लाग का salary package है भाई मेरे दोसका 24 लाग का salary package यह वो कैसे मिलता है वो मिलता है अगर आप right platform के थूँ अपलाई करते हैं जो कि वहाँ पे आपके skilled को represent किया जाता है जब आपके skilled represent होंगे तो उसके base पे आपको awesome salary मिलती है तो आपको जो इसरा point ता salary यहाँ पे up to 40 lakh rupees है जो इस platform को double awesome बना देती है तो यह तीन major benefits में आपको बता है पर इन तीन benefits के इलावा जो चार simple step थे जिससे पहले आपको job मिलती थी वही चार step को आपको यहाँ पे follow करने और आपको job मिल जाएगी पहले step आपका क्या होता simple registration पहले आप company में जाते थे आप खुच जा रहे हैं तो आप वहाँ पर registered करने अपको अपने आपको अब यहाँ पर जाने रहे work from home आपको mostly job मिलने वाली है तो आपको registration करना है registration करने वही basic step आपका contact number हो गया आपकी email आइडियो हो गया आपकी थोड़ी सी detail information हो गया कौन से college से pass out हो graduation क्या है graduation नहीं भी है person graduation है या 12 pass है वो सारी चीज़ें त्योंकि यहाँ पर qualification का barrier ही नहीं है यहाँ पर job मिलेगी आपके skill के base पे तो पहला part आपका registration हो गया second part आपका क्या होता था कि आप वहाँ पे देते थे अपना interview और interview सभी candidate का नहीं होता था से पहले एक छोटा मोटा test होता था जिसे हम aptitude test बोला करते थे एक form दे दिया जाता था दस question होते थे अब इस चीज को change कर दिया गया है और यह चीज सबसे ज़्यादा important है चुकि जो salary इतनी मिल रही है वो क्यों मिल रही है देखो कोई भी company free में salary नहीं बाठते है आप deserve करते हो तो आपको मिल रही है तो इतनी salary मिलने का सबसे बड़ा reason क्या है यहाँ पर जो test होता है उसका level होता है बहुत ज़्यादा awesome अगर आप यहाँ पर test clear करते हो तो आप उस awesome level को deserve करते हो जिससे आपकी salary up to 10 lakh up to 20 lakh up to 40 lakhs यहाँ पर आपको no test मिलेंगे जिसके अंदर आपका IT, non IT, आपका HR से related हो गया, आपका management से related हो गया, आपका business development से related हो गया तो almost यहाँ पे उन्हें उन्हें सभी major categories को अपने अंदर add-on करका है जिस पे आप यहाँ पर test दे सकते हैं तो यह सारे वो test हैं जो आप यहाँ पर दे सकते हैं, अब आप यहाँ पर test देते हैं, जो की 1000 number का होता है, 1000 maximum score होता है आपका एक यहाँ पर cut off लग दी गई है 700, जैसे आप 700 cross करते हो, आप यहाँ पर qualify हो जाते हो, अब test कब होता है, कितने charges है, सारे question आएंगे तो test totally free है, आपको एक single pay भी नहीं करना, जो इस चीज को काफी अच्छा बनाती है, अगर कोई भी company आपसे starting में पैसा मांग रही है, तो आप समझ सकते हैं कि वो company कितने ही test वाली होगी तो absolutely free है, आपको कुछ pay भी करना, second date आती है, अगर हम test दे रहे हैं, preparation करने का part होता है, किस दिन test होगा, कितना time मिलेगा, तो test आप दे सकते हैं अपने according, यहाँ पर test की काफी सारी dates होती हैं, दिनकों slot बोलते हैं, आप अपने according अपने slot बुक कर सकते हो, आप आज रेडियो आप कल कर अगर लो, आप चार दिन बात करना चाहते हो, आप चार दिन बात कर लो, तो आप अपने according अपने slot बुक कर सकते हैं, और अगर कौन सा course आने वाले हैं, तो यारी कैसी करनी है, तो mock test और जो syllabus होगा, उसके सब चीज़े आपको officially website पर आपको available हो जाएगी, और second step complete हो जाता है, मतलब यहाँ पर आपने test दिया, test में pass या fail तो second part रहेगा, पर मैं यहाँ पर pass को ही आपको majorly consider करता हूँ, चुकि मुझे लगता है most of the candidates अगर mock test देते हैं, syllabus उनको पता है, तो वो pass easily हो जाएगे, आपने 700 का score अचीब कर लिया, दो step आपके complete, तीसर step आपक दूसरी company को, पर यहाँ पर ऐसा नहीं है, जब आप अपने score complete कर लेते हो, तो आपके score के base पे different company पे आपका score भेजा जाता है, कि इस candidate ने इतना score करा, यह सका skill है, अब आप देखो कि आप कौन-कौन लोग इसे hire करने में interested हो, काफी सारी company hire करने में interested होती है, चुकि starting में बत आप जैसे interview clear करते हैं, वो अपने आपको package पताती है, अगर आपको लगता है, आप उसमें interested है, तो आप महाँ पे join कर लेते हैं, तो मुझा तीसे स्टेप में आपका interview होगा, जो कि different companies से हो सकता है, तो एक single test से आप काफी सारी company में यहाँ पे approach कर सकते हो, जो मुझे personally बहु कि यहाँ पे joining हो जाएगी, तो time की value यह अच्छे से समझते हैं, जो personally मुझे re-level को promote करने के लिए influence करती है, re-level के बारे में आप लोगों को जरूर पता ही होना चाहिए, then आपका यहाँ पे तीसर step था, आपका interview, जैसे आपका interview clear होगा, then आपका four step होगा कि आपको यहाँ प प्लेस हो जाएंगे, जो आगे का procedure है, आप सभी को पता है, आपकी basic training होती है, then आपकी joining होती है, यह सभी company के different different चीज़े होती है, यह depend करता है, आप IT sector में गए, non IT sector में गए, आप HR field के अंदर गए, management, project management के अंदर गए, तो सारी चीज़े आपकी बाद में depend करेगी, पर जो person के अपनी mentality होती है, अपने question होती है, जो हमसे वो पूछना चाहते है, तो उनके लिए हम यहाँ पे available हमेशा रहेंगे, तो आप लोग अपने नीचे comment section के अंदर feedback जरूर शेयर करिएगा, और एक चीज़ में आपसे बोलना चाहूंगा, काफी सारे लोग ना video के starting में ही चल मिले, तो every single candidate जो वीडियो लास्त तक देखता है, उसको job की information, detail में मिले, सारी confusion दूर हो, उसके responsibility में लेता हूँ, so I hope so आपका content पसंद आया होगा, apply link आपको नीचे वीडियो के description में मिल जाएगा, मैं सचीन चोहान, आपसे मिलता हूँ next video में next content के साथ, जाहित!